नमस्कार, आज हम कक्षा छः की संस्कृत का पंद्रहवां पाठ पढ़ेंगे। इसका नाम है मातुलचन्द्रः। मातुलचन्द्रः का अर्थ है चन्दा मामा। पाठ शुरू करने से पहले हम इसके शब्दार्थ को अच्छे से याद कर लेंगे ताकि इसके कठिन शब्दों का पता चल जाए और पाठ अच्छे से समझ में आ जाए। तो चलिए पाठ शुरू करते हैं। कुतः आगच्छसि मातुलचन्द्र, कुत्र गमिष्यसि मातुलचन्द्रः। अर्थात हे चन्दा मामा, आप कहाँ से आते हैं? और दूसरी पंक्ति में हे चन्दा मामा, आप कहाँ जाएंगे? अतिशय विस्तृत नीलाकाशः, अर्थात ये नीला आसमान जो दूर तक फैला हुआ है, नैव दृश्यते क्वचिद अवकाशः, अर्थात इस नीले आसमान में कहीं भी खाली जगह दिखाई नहीं देती है। कथम प्रयाससि मातुलचन्द्रः, हे चन्दा मामा, आप इस आसमान के पार कैसे जाएंगे? कुतः आगच्छसि मातुलचन्द्र, हे चन्दा मामा, आप कहाँ से आते हैं? कथम आयासि न भो मम गेहम मातुल, अर्थात हे प्यारे चन्दा मामा, आप मेरे घर क्यों नहीं आते हैं? किरसि कथम न स्नेहम, और आप अपना प्रेम मेरे ऊपर क्यों नहीं लुटाते हैं? कदा आगमिष्यसि मातुलचन्द्र, आप कब आएंगे चन्दा मामा? कुतः आगच्छसि मातुलचन्द्रः, आप कहाँ से आते हैं चन्दा मामा? धवलम तव चंद्रिका वितानम, अर्थात आपकी सफ़ेद रंग की चांदनी दूर तक फैली हुई है। धवलम अर्थात सफ़ेद। तारक खचितम सित परिधानम, और आपका वस्त्र जिसमें तारे जड़े हुए हैं ये बड़ा ही सुंदर लग रहा है। मह्यम दास्यसि मातुलचन्द्र, क्या आप अपना ये सुंदर वस्त्र मुझे देंगे चन्दा मामा? कुतः आगच्छसि मातुलचन्द्र, आप कहाँ से आते हैं चन्दा मामा? त्वरित में ही माम श्रावय गीतिम, अर्थात हे चन्दा मामा, आप जल्दी से आइए और मुझे गीत सुनाइए। प्रिय मातुल वर्धय मे प्रीतिम, हे प्यारे मामा, मेरे प्रति अपना प्रेम बढ़ाइए। किन्ना यास्यसि मातुलचन्द्र, आप क्यों नहीं आते हैं चन्दा मामा? कुतः आगच्छसि मातुलचन्द्र? आप कहाँ से आते हैं चन्दा मामा? तो ये था कक्षा छः की संस्कृत का पंद्रहवां पाठ मातुलचन्द्र। आशा है आपको ये पाठ अच्छे से समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।